अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू माय चैनल. आज हम चिकन टिक्का रोल बनाएंगे, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे और घर पर ही आप मार्केट जैसा इसमें टेस्ट ले आएंगे। तो आप देख सकते हैं कितना परफेक्टली हमने इनको बनाया है। तो फिर चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कप मैदा लिया है और इसमें मैं one and half teaspoon salt डाल दिया है और टू टेबल स्पून मैंने इसमें oil डाल दिया है, Refined oil मैंने डाला है। अब मैं oil और नमक के साथ में इस मैदे को अच्छे से मिक्स कर लूँगी इस तरह से। और अब यहाँ पर मैं इसमें हल्का गर्म पानी लिया है मैंने और इसको मैं गूँथ रही हूँ हल्के गर्म पानी से। जिस तरह से रोटी का आटा हम गूँथते हैं, इसी तरह से हम इसको भी गूँथ लेंगे। और आप चाहें तो मैदे की बजाय आप आटे का भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, आटे के पराठे बना सकती हैं। तो रोल बनाने के लिए हम यहाँ पर पराठों की तैयारी कर रहे हैं पहले। अब मैंने इसको गूँथ लिया है। हल्का हल्का पानी लगाकर यहाँ पर इसको गूँथ लूँगी मैं, सॉफ्ट कर लूँगी इसको अच्छे से। तो यहाँ पर ये गूँथ गया है। अब मैं इसके ऊपर पानी लगाकर इसको मैं रख दूँगी एक साइड में। और अब हम चिकन टिक्का की तैयारी कर लेते हैं। तो ये मैंने 400 ग्राम chicken लिया है, एक टीस्पून मैंने नमक लिया है, half teaspoon black pepper powder है, हाफ़ टी स्पून भुना हुआ ज़ीरा है, एक tablespoon cornflour, half tablespoon kashmiri mirch, one teaspoon garlic powder और हाफ़ टेबल स्पून मैंने इसमें चिकन टिक्का मसाला लिया है। और साथ में मैं इसमें two and half tablespoon दही भी डाल रही हूँ। और आप चाहें तो garlic powder की जगह इसमें garlic paste भी डाल सकती हैं, अगर आपके पास garlic powder नहीं है। अब हम सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और पंद्रह मिनट के लिए एक साइड में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। तो यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून oil ले लिया है, उसको मैंने गरम किया। अब जो हमारा मैरिनेटेड chicken है वो मैं इसमें डाल रही हूँ और इस chicken को लो फ्लेम पर हम पकाएंगे सात से आठ मिनट के लिए बिना पानी डाले। जब आप लो फ्लेम पर पकाएंगे तो पानी डालने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसको मैंने मिक्स किया और बीच बीच में इसमें स्पैचुला ज़रूर चलाते रहेंगे। यहाँ पर मैंने मिक्स करके स्पैचुला चला के अच्छे से इसमें इसको ढककर रख दिया था। फिर से मैं इसको दो मिनट के बाद चेक कर रही हूँ। तो इस तरह बीच में चेक करते रहेंगे और स्पैचुला चलाते रहेंगे और लो फ्लेम पर ही सात से आठ मिनट के लिए इसको पका लेंगे। अब देखिए यहाँ पर इसको लगभग छः मिनट हो गए थे पकते हुए और यहाँ पर मैं आपको chicken को कट करके दिखा रही हूँ। chicken हमारा अच्छे से गल चुका है। बस दो मिनट और पकाया था मैंने इसके बाद।
सात से आठ मिनट के लिए ही टोटली मैंने इसको पकाया है और हमारा चिकन टिक्का रेडी हो गया है। और देखिए मैंने इसको लास्ट में हाई फ्लेम पर कर दी थी ताकि इस पर चिकन टिक्का वाला कलर आ जाए, स्मोकी सा कलर इस पर आ जाए, तो वो मैं इस पर ले आई हूँ हाई फ्लेम करके। देखिए इस तरह से, और आप चाहें तो इसमें कोयले का धुआं भी दे सकती हैं। तो चिकन टिक्का हमारा रेडी हो चुका है। अब जो हमने मैदा गूंद कर रखा था, देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है। अब एक से दो मिनट के लिए और मैं इसको गूंथूँगी ताकि ये और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए। तो ये मैंने सूखा मैदा लिया है। अब मैं इसमें से चार पराठे बनाऊंगी, तो चार ही मैं इसमें से बॉल्स बना लूँगी। इस तरह से मैं इसमें से बॉल्स निकाल रही हूँ, एक साइज़ की हम बना लेंगे। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करिएगा। तो ये मैंने चार पेड़े इसके बना लिए हैं। अब मैं इनको बेल लूँगी। जैसे रोटी हम बेलते हैं इसी तरह से इसको भी बेल लूँगी। और देखिए कितना आसानी से ये हम इसको बेल पा रहे हैं, ज़रा सा भी इस तरह नहीं हो रहा है कि वो खींच कर वापस श्रिंक हो रहा है। आसानी से इसको बेल लेंगे। और ये मैंने इसको बेलने के बाद अब मैं इस पर oil लगाऊंगी। अच्छे से इस पर oil मैं स्प्रेड कर लूँगी और उसके बाद मैं इस पर मैदा डालूँगी। ये मैं लच्छे पराठे की तरह ये वाले पराठे बनाऊंगी, लेकिन हम इसको थिन रखेंगे तो इतने ज़्यादा लच्छे इसमें नहीं आएंगे, लेकिन उसकी वजह से इसमें टेस्ट भी इन्हेंस हो जाता है इसका, और क्रिस्पी और सॉफ्ट दोनों फ्लेवर इसमें आ जाते हैं। क्रिस्पी भी बनता है और सॉफ्ट भी बनता है। मैं आपको दिखाऊंगी अभी। तो इस तरह से जैसे लच्छे पराठे हम बनाते हैं इसी तरह से इसके पेड़े मैं बनाकर रख दूंगी, सभी चारों के चारों इस तरह से खींच खींच कर बनाएंगे पेड़ा। और सेम यही प्रोसेस लच्छे का भी होता है। लच्छा पराठा भी मैं आपसे शेयर करूंगी बहुत जल्द। बस जो डिफरेंस होता है लच्छे पराठे में वो मैं आपको बताऊंगी। देखिए चारों मैंने बना लिए हैं। अब मैं यहाँ पर इसको बेल लूँगी और थिन बेलूँगी, लेकिन अगर आपको लच्छा पराठा बनाना हो तो फिर आप इसको हैंड से स्प्रेड करिएगा, नहीं तो फिर बेलन से इसको बेल कर इसके लच्छे हट जाते हैं। तो क्योंकि मुझे थिन रोटी चाहिए और बड़े साइज़ की भी चाहिए रोल बनाने के लिए, तो मैं इसकी थिन रोटी बेल लूँगी अब यहाँ पर भी। लेकिन इसके बाद इसमें जब हम इसको पकाएंगे तो इसमें बहुत अच्छी क्रिस्पीनेस भी आएगी और बहुत सॉफ्ट भी बनेंगे। तो फिर से मैं इस तरह से चारों रोटी एक साथ बेल कर रख दूँगी।
ये देखिए मैंने थिन रोटी बना ली है इसके अच्छे से और बड़ा भी साइज़ रखा है मैंने क्योंकि रोल हमें इसका बनाना है। तो यहाँ पर चारों मैंने इसी तरह से बेल ली हैं। अब मैं इनको पराठों की तरह ही पका लूँगी। बेसिकली ये पराठे ही होते हैं, बस हर किसी का बनाने का अंदाज़ अलग होता है। तो मैंने थोड़ा सा oil डाल दिया था तवे पर पहले ही, फिर जब एक साइड से सीख गए तो दूसरी साइड भी मैंने इसमें oil डाल दिया है, oil लगा दिया है अच्छे से। अब मैं इसको फ्लिप कर लूँगी। अब यहाँ पर आप देखिएगा जो हमने इसको लच्छे पराठे की तरह बनाया है उसकी वजह से इस पर लेयर्स भी आपको दिखाई देंगी, देखने में भी खूबसूरत लगेगा और इस पर जो क्रिस्पीनेस आएगी वो भी मैं भी आपको दिखाऊंगी। देखिए कितने ज़्यादा टेस्टी हमारे पराठे लग रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखिए देखने में भी खूबसूरत लग रहा है और जो लच्छे पराठे की जो लेयर्स है वो भी साफ़ नज़र आ रही, सिक कर क्रिस्पी हो जाएंगी। तो ये पराठा हमारा रेडी हो गया है। तो सभी पराठे इसी तरह से मैं रेडी कर लूँगी। आप रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा, आपका जो chicken टिक्का होगा वो भी इतना ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा और पराठे भी आपके इंशाल्लाह बहुत अच्छे बनेंगे। तो ये देखिए कितने अच्छे सिक रहे हैं। और अगर आप इस तरह से नहीं बनाना चाहते लच्छे वाली शेप में तो फिर आप सिंपल पराठा बना के भी आप ये रोल बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं और जो इसकी लेयर्स हैं वो कितनी ज़्यादा क्रिस्पी लग रही हैं, क्रिस्पी बनी हैं, लग नहीं रही हैं सिर्फ। तो देखिए हमारे पराठे रेडी हो गए हैं, सॉफ्ट एंड क्रिस्पी। ये देखिए अब हम इनके रोल बना लेते हैं। सबसे पहले मैं इसके ऊपर Tandoori mayonnaise लगा रही हूँ। तो इसको अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इस पर कोई सॉस आपके पास रखा हो, टोमेटो सॉस या चिली सॉस या पास्ता पिज़्ज़ा सॉस, वो भी आप इस पर लगा सकती हैं। अब मैं इसके ऊपर chicken टिक्का रख रही हूँ और अब मैं इसके ऊपर मेयोनीज़ लगा रही हूँ वाइट वाली। और ये मैंने प्याज को रिंग्स में कट कर लिया है, वो मैं इसके ऊपर रख रही हूँ। और ये हमारा रोल बस रेडी हो गया है। आप चाहे तो यहाँ पर कुछ और सब्जियाँ भी डाल सकते हैं इसके ऊपर, जैसे कि शिमला मिर्च या और साथ में हरी मिर्च, लेकिन मैंने सिंपल इसको रखा है। तो ये हमारा रोल रेडी हो गया है।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और हमारा chicken रोल बनकर रेडी हो गया है। बाकी के भी मैं इसी तरह से बना लूँगी। ये चिकन टिक्का इतना टेस्टी बना था, इसका फ्लेवर इतना ज़्यादा टेस्टी लग रहा था, उसकी शक्ल ऐसे लग रही थी जैसे कि हमने इसको आग पर बनाया हो। तो ये हमारे chicken rolls बनकर रेडी हो चुके हैं। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और एक बार रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।